साधना, ओ साधना, ये दरवाजे पर क्यों खड़ी है? कितनी देर से आवाजें लगा रही हूँ। ये क्या कर रही है? ये रोटियां किसे दे रही है? माँ जी, ये बेचारी अम्मा बहुत भूखी है, इसलिए ये दो रोटी खाने के लिए दे रही थी। इधर लाइए रोटियां। तेरा बस चले तो एक दिन तू इन गरीब भिखारियों पर पूरा घर ही लुटा देगी। खुद के खाने के लिए रोटी है नहीं, तू इन्हें बांटती फिर रही है। माफ करना अम्मा, मैं आपको खाने का कुछ नहीं दे सकी। कोई बात नहीं बेटी, मैं जानती हूँ तुम दिल की बहुत अच्छी हो। मुझे रोटी ना देना तुम्हारी मजबूरी है। भगवान तुम्हारा भला करे। मैं कितनी मजबूर हूँ। बेचारी अम्मा भूखी थी, फिर भी मैं उन्हें दो रोटी नहीं खिला सकी। काश मेरे पास भी पैसे होते तो मैं अम्मा को कुछ पैसे देकर उनकी मदद कर देती। अरे अब अंदर जाकर चूल्हा जला ले, भूख के मारे मेरी आंतें बाहर आ जाएंगी।
क्या हुआ माँ, इतना परेशान क्यों हो रही हो?
तेरी बीवी सबसे बड़ी परेशानी की जड़ है। सारा दिन मांगने वालों और भिखारियों के बारे में सोचती रहती है। मैं नजर ना रखूं तो पूरा घर लुटवा देगी ये। देख सुबोध, इसे साफ मना कर दे। अगर इसने एक भी चीज किसी मांगने वाले को दान की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
ठीक है माँ, मैं साधना को समझा दूंगा। अब तुम भी इतना गुस्सा मत करो, वरना बीमार पड़ जाओगी।
सुबोध अपने कमरे में आ जाता है। क्या हुआ, आप कुछ परेशान दिखाई पड़ रहे हो? कहीं आप भी तो माँ जी की तरह मुझे गलत नहीं समझ रहे?
नहीं नहीं साधना, मैं तो काम को लेकर परेशान हो रहा हूं। समझ ही नहीं आ रहा थोड़ी बहुत मजदूरी से कमाई कहां से होगी।
आप चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। अब आप सो जाओ, मैं थोड़ी देर में रसोई समेट कर आती हूँ। काम की चिंता में ये कितने परेशान रहने लगे हैं। काश मैं कुछ कर पाती। अगले दिन सुबोध किसी काम से दो दिन के लिए दूसरे गांव गया हुआ था। साधना रोजाना की तरह ही खाना बना रही थी।
बाबा को भिक्षा दो बेटी, आज महा एकादशी का दिन है।
माँ जी, आज बड़ी एकादशी है, साधु बाबा को कुछ खाने का दान कर दूं? तू फिर शुरू हो गई। कितनी बार तुझे मना किया है, मुझे ये फालतू का दान पुण्य करना अच्छा नहीं लगता। तू अपने मायके से एक फूटी कौड़ी भी नहीं लाई थी। अपने बेटे की किसी अमीर लड़की से शादी करती तो आज हम भी पैसे वाले होते।
बेटी, दान करने और दूसरों की मदद करने से व्यक्ति के जीवन के सारे दुख दूर हो जाते हैं।
ये बेफिजूल का पाठ मेरी बहू को पढ़ाने की जरूरत नहीं है। मैंने एक बार मना कर दिया। बाबा, हम खुद गरीब हैं, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। माफ करो और यहाँ से जाओ।
माँ जी, थोड़ा सा किसी को कुछ देने से आपका क्या बिगड़ जाता? मैं अपने हिस्से की रोटी उन बाबा को दे दूँगी, आप परेशान मत हो। बाबा, रुको, ये लो, भोजन थोड़ा है, अगर इससे आपका पेट भर सके तो।
बेटी, मैं जानता हूँ तुमने अपने हिस्से का भोजन मुझे दिया है। देखना, बहुत जल्दी तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएँगे।
कर आई ना अपनी मनमानी, अब तू देख मैं क्या करती हूँ। चल निकल घर से और जाकर रात का भोजन बनाने के लिए पैसे लेकर आ। बड़ी मांगने वालों की सगी बनती है। अब देखती हूँ तेरी मदद करने को कौन आता है। पर माँ जी, मैं इतनी सुबह सुबह कहाँ जाऊँगी? मुझे पैसे कौन देगा? मुझे कुछ नहीं पता, कहीं से भी ला, पर बिना पैसे लिए तू घर वापस नहीं आएगी। साधना रोती हुई घर से निकल पड़ती है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, कहाँ जाए। चलते चलते साधना एक जंगल में पहुँच जाती है और वहाँ पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगती है। अचानक साधना को एक हाथी के चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। ये ये तो किसी हाथी की आवाज़ है। आवाज़ तो उस तालाब में से आ रही है। अरे, ये छोटा हाथी का बच्चा तो दलदल में फंसा हुआ है। रुको, घबराओ नहीं, मैं अभी तुम्हें इस तालाब से बाहर निकालती हूँ। मुझे पेड़ की टहनियों को बांधकर रस्सी बनानी होगी। साधना बहुत कोशिशों के बाद हाथी के बच्चे को तालाब के कीचड़ में से बाहर निकालती है। ये बेचारा तो कीचड़ में गंदा हो गया है, इसे इस हाल में अकेला भी नहीं छोड़ सकती। मुझे इसे घर ले जाकर नहलाना होगा और लगता है ये बहुत भूखा भी है। चलो, मैं तुम्हें अपने घर ले चलती हूँ, फिर तुम्हें अच्छे से नहला धुलाकर खाने को दूँगी। हम्म? ये कीचड़ में भरा किसका हाथी उठा लाई है? मैंने तुझे पैसे लेने भेजा था और तू इसे उठा लाई। अब कुछ बोलेगी भी या ज़ुबान बंद हो गई है? हे राम, अब इसे केला भी खिलाएगी। माँ जी, बस ये चार केले खिला दो, फिर मैं इसे। अरे, ये मेरे मुँह में से क्या निकला? ये तो कोई चमकता पत्थर है। दिखा दिखा। अरे, ये तो हीरा है। तू मुँह से हीरा उगल रही है। पता नहीं माँ जी। अरे, मेरे मुँह से फिर एक हीरा निकला। माँ जी, ये मेरे साथ क्या हो रहा है? साधना, जरा इस हाथी को तीसरा केला खिला तो। साधना जैसे ही हाथी के बच्चे को तीसरा केला खिलाती है, साधना के मुँह से फिर से एक हीरा बाहर गिर जाता है। मैं सब समझ गई, ये कोई मामूली हाथी नहीं है, ये तो चमत्कारी हाथी है। इसे तू जितने केले खिलाएगी उतने तेरे मुँह से हीरे उगलेंगे। आहाहाहा, अब हम भी अमीर हो जाएँगे। अब इस हाथी को तू ही अपने पास रख। सचमुच माँ जी, क्या अब मैं इस हाथी को अपने पास रख सकती हूँ? हाँ, आज तेरी वजह से ही हमारे घर की गरीबी दूर हो गई। अब तो जितनी मर्ज़ी दान पुण्य कर, मैं रोकूँगी नहीं। सच माँ जी, क्या मैं उन बूढ़ी अम्मा को खाने का कुछ देकर आऊँ?
हाँ हाँ दया दया, तेरी अच्छाई की वजह से ही आज हमें खुशी के दिन देखने को मिल रहे हैं। सुबोध भी जब वापस आता है तो उसे सारी बात पता चलती है। साधना के दयालु स्वभाव के कारण उसके परिवार में खुशियां आ जाती हैं। अब साधना जब भी हाथी को भरपेट केले खिलाती, उसके मुंह से हीरे उगलने लगते। धीरे धीरे साधना अमीर हो गई और उसने सोची हुई बात पूरी की। वो गरीबों, बेसहारा, जरूरतमंदों की सहायता करने लगी और साथ ही साथ हाथी भी साधना का अच्छा दोस्त बन गया था। कोमल को अपने काले रंग के लिए ससुराल वालों के ताने सुनने पड़ते थे। उसकी जेठानी प्रीति का रंग गोरा था, इसलिए सब उसकी तारीफ करते थे। प्रीति बहू, सारी साड़ियां बहुत सुंदर हैं और तुम तो जो भी रंग पहनोगी वही रंग तुम पर अच्छा लगेगा। तुम्हारे गोरे रंग पर तो सारे रंग खिलते हैं। तो और क्या, शशि भी तो देखने में गोरा और सुंदर है, बिल्कुल ननद जी पर गया है। माँ जी, ये मैंने साड़ी सोची थी कल शशि भैया की बारात में पहनने के लिए। अरे बहू, तुम कुछ भी पहनो, तुम्हारे काले रंग में तो सब रंग मिलकर एक से हो जाते हैं। कपड़े तो प्रीति बहू पर जचते हैं, कुछ भी पहने सबसे अलग ही लगती है। कलावती की ये बात सुनकर कोमल दुखी हो जाती है और अपने कमरे में आकर रोने लगती है। कलावती की आदत थी, वो अपनी बड़ी बहू प्रीति और कोमल दोनों में ही फर्क करती थी और इस बात से कोमल हमेशा दुखी रहती थी। अगर मेरा रंग काला है, इसमें मेरी क्या गलती है? मैंने कभी भी इस घर की अच्छी बहू होने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी। उसके बाद भी प्रीति भाभी को इतना सम्मान मिलता है और मुझे इतना नीचा दिखाया जाता है। अगले दिन सब शादी में पहुंचते हैं।
प्रीति भाभी, मेरी एक हेल्प करो। सुरमा भराई की रीत के वक्त आप कोशिश करना कोमल भाभी कैमरे में ना आने पाए, नहीं तो मेरी शादी की सारी एल्बम की फोटोज और शादी की वीडियोस खराब हो जाएंगी।
चिंता मत करो देवर जी, मैं उसे आपकी घोड़ी के आसपास भी नहीं फटकने दूंगी। प्रीति भाभी, वो बुआ जी ने देवर जी के लिए सूरमा भराई रस्म के लिए भेजा है, देवर जी लगवा लेते।
प्रीति भाभी, मेरे लिए जरा एक गिलास पानी मंगवा देते।
कोमल, जरा देवर जी के लिए एक गिलास पानी ले आओ। कोमल को पानी लेने भेजकर प्रीति बारात की भीड़ में रस्म पूरी करके सब रिश्तेदारों के साथ फोटो खिंचवाती है। इतनी देर में कोमल आ जाती है और उसकी आंखें आंसुओं से भर आती हैं। अब मेरे पैर में थोड़ा दर्द है, मैं बारात के साथ चल नहीं पाऊंगी। मैं सोच रही थी गाड़ी में बैठ जाती हूँ। कोमल अपने आंसुओं को छुपाए गाड़ी में बैठ जाती है। अब तो कोमल रोजाना इन सब बातों से बहुत दुखी रहने लगी थी। एक सुबह, माँ जी, मैं जरा बाजार होकर आती हूँ।
घर से बाजार के लिए निकल तो आई हूँ, पर वापस घर जाकर दोबारा सबके ताने सुनने की अब मुझमें हिम्मत ही नहीं रह गई है। कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। ये सामने क्या लिखा है? काले रंग से मुक्ति पाओ, गोरे होकर यहाँ से जाओ। ये कैसे हो सकता है? देखूं क्या एक बार? ये तो कोई दर्पण की दुकान दिखाई पड़ती है। हर तरफ दर्पण ही दर्पण है। आओ, माया की पोटली में सब कुछ मिलेगा। आ, आपने वो बाहर कुछ लिखा हुआ था, क्या वो सच है? काली से गोरी कर दूंगी मैं तुम्हारी काया, नाम है मेरा माया। तुम्हें काला रंग पसंद नहीं क्या? नहीं, मुझे अपने इस रंग से बहुत प्यार है, पर मेरी सासू माँ और जेठानी मेरे काले रूप रंग का मजाक उड़ाती हैं। मैं तंग आ गई हूँ, मुझे भी सुंदर और गोरा रूप चाहिए, मेरी मदद करो। ठीक है, तो मैं तुम्हें जादुई दर्पण में भेज देती हूँ, पर एक बात याद रखना, इस जादुई दर्पण का जादू हर अमावस्या की रात के लिए समाप्त हो जाया करेगा। यदि उस रात तुम्हें किसी ने देख लिया तो उसके बाद दोबारा तुम कभी भी गोरा रंग नहीं पा सकोगी, तुम फिर से काले रूप रंग में आ जाओगी। माया कोमल को जादुई दर्पण के अंदर भेज देती है और कुछ देर बाद वो उसे वापस बुलाती है और देखते ही देखते कोमल का काला रंग गायब हो जाता है और कोमल गोरे रंग की बन जाती है। आह, ये मैं हूँ। <laughs> मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है, मैं इतनी सुंदर बन गई। अब तो मेरा मुकाबला कोई नहीं कर पाएगा। सासू माँ और जेठानी जी तो देखती रह जाएंगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद माया जी, मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। माया के जादुई दर्पण से गोरा रंग रूप पाकर कोमल बहुत खुश हो जाती है। सारे मोहल्ले वाले भी उसे देखकर हैरान रह जाते हैं। ये कलावती जी की बहू कोमल है ना, ये सुंदर कैसे बन गई? इसका रंग तो बहुत काला था, पर ये तो बहुत ही गोरी हो गई, जैसे अभी दूध से नहाकर आई हो। सचमुच बहन, ये तो मानो चांदी सी गोरी हो गई है, जैसे कोई चमत्कार हो गया हो। उल्टे तवे जैसी काली थी, पर इसे देखकर तो लगता है पूरे मोहल्ले में इससे सुंदर कोई है ही नहीं। नमस्ते आंटी जी, पहचाना मुझे? अब मैं कोमल हूँ। इतने हैरान होकर क्यों देख रहे हो? कोमल घर के अंदर जाती है। हाँ जी, किससे मिलना है? आप कौन है? ये इतनी सुंदर औरत कौन है, जरा देखो तो। माँ जी, मैं कोमल हूँ, आपने मुझे पहचाना नहीं। कोमल, तू इतनी सुंदर कैसे हो गई और तेरा रंग गोरा कैसे हो गया? तू बाजार गई थी या दूसरे लोग से दोबारा जन्म लेकर आई है? कोमल, आखिर कौन सा चिराग का जिन्न मिल गया जिसने तुम्हारी काया ही बदल दी? आप लोगों को आम खाने से मतलब है या गुठलियां गिनने से? जब काला रंग था तब आप लोग परेशान थी, आज जब मेरा रंग गोरा हो गया है, मैं सुंदर हो गई हूँ, तब आप दोनों को परेशानी है। वैसे मैं ऑलरेडी बहुत थक गई हूँ, अब मेरा दिमाग खराब मत कीजिए। और हाँ प्रीति भाभी, जब आप पुलाव बनाओगी तो थोड़े मटर ज्यादा डाल देना। पता नहीं आजकल आपको मटर छिलने में इतना आलस क्यों आता है। माँ जी, जरा मेरी साड़ी प्रेस कर दीजिएगा, मुझे शाम को एक पार्टी में जाना है।
ये कोमल बहू ही है ना? कहीं उसकी जगह कोई दूसरी तो नहीं आ गई जिसके मुंह से आवाज नहीं निकलती थी। आज तो वो सातवें आसमान पर चढ़ गई है। और ये बाहर लोगों की भीड़ क्यों लगी हुई है? क्या काम है आप सबको? मैंने सुना है आपकी बहू काली से गोरी बन गई है। हमें भी तो दिखाइए, आपकी बहू ने ऐसा कौन सा उपटन लगाया है कि कुछ ही घंटों में वो इतनी सुंदर बन गई। यहाँ कोई तमाशा नहीं लगा हुआ है, आप लोग जाइए यहाँ से। कोई इतनी हूर की परी नहीं बनाई है जो मोहल्ले वाले भी इसे देखने के लिए इतने उतावले हो रहे हैं। कौन था माँ जी? मुझे किसी की आवाज आई थी। कुछ लोग मेरे से मिलना चाहते थे। मोहल्ले वाले आए थे, तेरी सुंदरता देखना चाहते थे कि ऐसा कौन सा जादू हो गया जो तेरा काला रंग गोरा बन गया। <laughs> तो कोई बात नहीं माँ जी, देखने देते। वैसे आज शहर के कुछ न्यूज चैनल मेरा इंटरव्यू लेने आ रहे हैं। मैम, अचानक आपने अपना हुलिया बदलने के बारे में कैसे सोचा? <laughs> बस मैं एक ही रंग रूप से उब गई थी, इसलिए अपने आप को बदल लिया। वैसे आपके आगे और क्या प्लान है? आप मॉडलिंग वगैरह के बारे में सोच रही हैं? हाँ जी, मौका मिलेगा तो जरूर करूंगी। कोमल के बदलते हाव भाव से कलावती और प्रीति परेशान हो रही थी। सुबोध, वो मिसेस जैन के बेटे की शादी की सालगिरह है तो मुझे स्पेशल गेस्ट बुलाए हैं, आप चल रहे हो ना? अब ये महारानी पार्टियां अटेंड करे और मैं घर के काम करूं। मैं तो बहाने से मायके जाकर बैठ रही हूँ, यहाँ तो सासू माँ के साथ घर के काम कर करके पिसी जाऊंगी। अगली सुबह प्रीति अपनी माँ की बीमारी का बहाना लगाकर पति सूरज के साथ मायके चली जाती है। सुबोध को भी किसी काम से शहर से बाहर जाना था।
कोमल, प्रीति भाभी भैया के साथ अपने मायके गई है। माँ घर पर अकेली है और मैं भी कल रात तक ही वापस लौटूंगा, तो तुम पीछे से माँ का ख्याल रखना।
चलो अच्छा है, सुबोध भी काम से बाहर जा रहे हैं और भैया भाभी भी घर पर नहीं है। आज अमावस्या की रात है, आज मैं अपने पुराने रूप में रहूंगी। माँ जी तो जल्दी सो जाती हैं तो उनको कुछ पता नहीं चलेगा। बस ये रात कट जाए, कल सुबह मुझे अपना सुंदर रूप दोबारा मिल जाएगा। सब लोग चले जाते हैं। कोमल रात होते ही अपने कमरे में आ जाती है। अच्छा है, माँ जी जल्दी सो गई। लगता है मेरा असली रंग वापस आ रहा है। मेरे हाथ धीरे धीरे काले हो रहे हैं। हाँ, मेरा मुंह दोबारा पहले जैसा हो चुका है। लगता है जादुई दर्पण के जादू का असर इस रात के लिए खत्म हो चुका है। मैं वापस अपने रूप में आ गई हूँ। अब सो जाती हूँ, सुबह होते ही मैं ठीक हो जाऊंगी। अरे ये तो माँ जी आवाज लगा रही हैं, कोई परेशानी तो नहीं है? माँ जी, माँ जी, हे भगवान, सीने में दर्द, आह कोमल बहू। लगता है माँ जी की तबीयत खराब हो गई है, मुझे इन्हें अस्पताल लेकर जाना होगा। कोमल कलावती को ऑटो में बिठाकर जल्दी से अस्पताल लेकर पहुंचती है। कुछ वक्त के पश्चात कलावती की हालत में सुधार आता है। कलावती को अस्पताल लाने के चक्कर में कोमल ये भूल जाती है कि उस दिन अमावस्या की रात है और उसे अपना असली रूप मिला हुआ है। कलावती कोमल का असली रंग रूप देख लेती है। कोमल रोकर कलावती को सारी बात बताती है। मेरी प्यारी बहू, गलती तो हमसे हुई है, तेरा तो मन बहुत साफ है, तू तो मेरी जान बचाने की फिक्र में सब कुछ भूल गई। तुझे तो ये भी याद नहीं रहा कि यदि किसी ने देख लिया तो तेरा जादू छिन जाएगा, दोबारा कभी नहीं मिलेगा, और इस सब का कारण मैं बनी।
माँ जी, आपकी जान से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है, आप हो तो सब कुछ है। उस दिन के बाद हर कोई कोमल की तारीफ़ करता है। कोमल को भी समझ आ गया था कि दर्पण सिर्फ़ ऊपरी सुंदरता बयान करता है और जो व्यक्ति मन से सुंदर है, उसकी हर जगह प्रशंसा होती है।